जय श्रीमन नारायण, लक्ष्मी नारायण। मेरे Bhakti sagar channel में आप सभी भक्तों का स्वागत है। इस वीडियो को पूरा देखना। अहोई अष्टमी माता की जय हो। अहोई अष्टमी व्रत कथा। अहोई अष्टमी के व्रत में पूजा के साथ ही व्रत कथा सुनने का खास महत्व है। मानता है कि इस कथा को सुनने के बाद ही आपका व्रत पूर्ण माना जाता है। माताएं संतान की दीर्घायु के लिए पूरे दिन निर्जला व्रत करती हैं, फिर दोपहर के बाद अहोई माता की पूजा करती हैं और शाम को तारों के अर्घ देकर व्रत तोड़ती हैं। आइए जानते हैं अहोई अष्टमी व्रत कथा। एक साहूकार था जिसके सात बेटे और सात बहुएं थीं। दिवाली से पहले कार्तिक अष्टमी को सातों बहुएं अपनी इकलौती ननद के साथ जंगल में जाकर खदान में मिट्टी खोद रही थीं। वहां स्याऊ की मौत थी। मिट्टी खोदते समय ननद के हाथ से स्याऊ का बच्चा मर गया। इससे स्याऊ माता बहुत नाराज हो गई और बोली, मैं तेरी कोख बांधूंगी। तब ननद अपनी सातों भाभियों से बोली, तुम में से कोई अपनी कोख बांधवा ले। सभी भाभियों ने अपनी कोख बंधवाने से इनकार कर दिया। परंतु छोटी भाभी सोचने लगी, अगर मैं अपनी कोख नहीं बंधवाऊं तो सासू जी नाराज होंगी। ये सोचकर ननद के बदले में छोटी भाभी ने अपनी कोख बंधवा ली। अब इसके बाद उसके जो बच्चा होता वह सात दिन का होकर मर जाता। एक दिन पंडित को बुलाकर पूछा, मेरी संतान सातवें दिन क्यों मर जाती है? तब पंडित ने कहा, तुम सुरही गाय की सेवा करो। सुरही गाय स्याऊ माता की भायली है, वह तेरी कोख खुलवा देगी, तब तेरा बच्चा जिएगा। अब वह बहुत जल्दी उठकर चुपचाप सुरही गाय के नीचे साफ सफाई कर आती। सुरही गाय ने सोचा, रोज उठकर कौन मेरी सेवा कर रहा है, सो आज देखूंगी। गऊ माता खूब सवेरे उठी, देखती हैं कि साहूकार के बेटे की बहू उसके नीचे साफ सफाई कर रही है। गऊ माता उससे बोली, क्या मांगती हैं? साहूकार की बहू बोली, स्याऊ माता तुम्हारी भायली है और उनसे मेरी कोख बांध रखी है, सो मेरी कोख खुलवा दो। गऊ माता ने कहा कि अच्छा ठीक है। अब तो गऊ माता समुद्र पार साहूकार की बहू को अपनी भायली के पास लेकर चल पड़ी। रास्ते में कड़ी धूप सी, दो दोनों एक पेड़ के नीचे बैठ गईं। थोड़ी देर में एक सांप आया। उसी पेड़ पर गरुड़ बखनी का एक बच्चा था। सांप उसको डसने लगा।
तब साहूकार की बहू ने सांप मारकर डाल के नीचे दबा दिया और बच्चे को बचा लिया। थोड़ी देर में गरुड़ बखनी आई तो यहाँ खून देखकर साहूकार की बहू को चोंच मारने लगी। तब साहूकार की बहू बोली, मैंने तेरे बच्चे को नहीं मारा, बल्कि सांप तेरे बच्चे को करीब आया था, मैंने तो उससे तेरे बच्चे की रक्षा की है। ये सुनकर गरुड़ बखनी बोली, मांग तू क्या मांगती है? वह बोली, सात समुद्र पार स्याऊ माता रहती हैं, हमें तू उसके पास पहुंचा दे। तब गरुड़ बखनी ने दोनों को अपनी पीठ पर बैठाकर स्याऊ माता के पास पहुंचा दिया। स्याऊ माता उनको देखकर बोली, आ बहन, बहुत दिनों में आई है। फिर कहने लगी, बहन मेरे सिर में जुएं पड़ गई हैं। तब सुरभि ने कहने पर साहूकार की बहू ने उसकी सारी जुएं निकाल दी। इस पर स्याऊ माता प्रसन्न होकर बोली, तूने मेरे सिर में बहुत सलाई खेरी है, इसलिए तेरे सात बेटे और सात बहुएं होंगी। वह बोली, मेरे तो एक भी बेटा नहीं है, सात बेटे कहाँ से होंगे? स्याऊ माता बोली, वचन दिया है। तब साहूकार की बहू बोली, मेरी कोख में तुम्हारे पास बंद पड़ी है। ये सुन स्याऊ माता बोली, तूने मुझे ठग लिया, जा तेरे घर पर तो तुझे सात बहुएं मिलेंगी, तू जाकर अजमन करिए, सात अहोई बनाकर सात कढ़ाई करिए और लौटकर घर आइए। तो वहाँ देखा कि सात बेटे सात बहुएं बैठे हैं। वह खुश हो गई। उसने सात अहोई बनाई, सात अजमन किया और सात कढ़ाई करी। शाम के समय जेठानियों आपस में कहने लगी कि जल्दी जल्दी पूजा कर लो, कहीं छोटी बहू को याद करके न रोने लगें। थोड़ी देर में उन्होंने अपने बच्चों से कहा, अपनी चाची के घर जाकर देख आओ कि आज वह अभी तक रोई क्यों नहीं। बच्चों ने आकर कहा, चाची तो कुछ मार रही हैं, खूब अजमन हो रहा है। ये सुनते ही जेठानियाँ दौड़ी दौड़ी वहाँ आई और आकर कहने लगी, तूने कोख कैसे खुलवाई? वह बोली, तुमने को तो कोख बंधवाई नहीं थी, सो मैंने कोख बंधवा ली थी। अब स्याऊ माता कृपा करके मेरी कोख खोल खोल दी है। हे स्याऊ माता, जिस प्रकार वो साहूकार की बहू की कोख खोली, उसी प्रकार हमारी भी कोख खोलना। एक कटोरी में गेहूं के दाने या फिर हल्दी चावल लेकर कहानी सुने। अहोई अष्टमी की व्रत कथा सुनने के बाद, अहोई माता की कथा के बाद गणेश जी की कथा अवश्य सुने।
अहोई अष्टमी गणेश जी की पहली कथा। एक बुढ़िया थी, उसका एक बेटा और बहू थी। वे बहुत गरीब थे। बुढ़िया माई हर रोज गणेश जी की पूजा करती थी। गणेश जी हर रोज बुढ़िया से कहते, बुढ़िया माई कुछ मांग ले। बुढ़िया कहती, मैं क्या मांगूं? तो गणेश जी बोले, अपने बेटे से पूछ ले। तो बेटा बोला, माँ धन मांग ले। बहू ने पूछने लगी तो बहू बोला, सासू जी पोता मांग लेना। बुढ़िया ने सोचा कि दोनों अपने मतलब की मांग कर रहे हैं, सो पड़ोसन से जाकर पूछे। वह पड़ोसन से जाकर बोली कि गणेश जी मेरे को बोल कुछ मांग ले। तो पड़ोसन बोली, पगली क्यों तू धन मांगे, क्यों पोता मांगे, थोड़े दिन की जिंदगी है, अपनी सुंदर काया मांग ले। घर आकर बुढ़िया सोचने लगी कि बेटा बहू भी राजी हो, उनकी भी माननी चाहिए। दूसरे दिन गणेश जी आए और बोले, बुढ़िया माई कुछ मांग। बुढ़िया ने कहा, मुझे सुंदर काया दे, सोने के कटोरे में पोते को दूध पीता देखूं, अमर सुहाग दे, निरोगी काया दे, भाई दे, भतीजे दे, सारा परिवार दे, सुख दे, मोक्ष दे। गणेश जी ने कहा, बुढ़िया माई तूने तो मुझे ठग लिया, सब कुछ मांग लिया, अब जैसा बोला है वैसा ही हो जाएगा। और गणेश जी अर्ध अंतर ध्यान हो गए। अब बुढ़िया माई के यहाँ सब कुछ वैसा ही हो गया। हे गणेश जी महाराज, जैसा बुढ़िया माई को दिया वैसा सबको देना। अहोई अष्टमी गणेश जी की दूसरी कथा। एक दिन गणेश जी महाराज चुटकी में चावल और चम्मच में दूध लेकर घूम रहे थे कि मैं कोई मेरी खीर बना दो। सबने थोड़ा सा सामान देखकर मना कर दिया। तो एक बुढ़िया बोली, ला बेटा मैं तेरी खीर बना दूँ, और वह कटोरी ले आई। तो गणेश जी बोले कि बुढ़िया माई कटोरी क्यों लाई, टोप लेकर आओ। अब बुढ़िया माई बोली, टोप लेकर आए, वह दूध से भर गया। गणेश जी महाराज बोले कि मैं बाहर जाकर आता हूँ, जब तक तू खीर बनाकर रखना। खीर बनकर तैयार हो गई। अब बुढ़िया माई की बहू ने मुख में पानी आ गया। वह दरवाजे के पीछे बैठकर खीर खाने लगी तो खीर का एक छींटा जमीन पर गिर गया, जिससे गणेश जी का भोग लग गया। थोड़ी देर के बाद बुढ़िया गणेश जी को बुलाने गई तो गणेश जी बोले, बुढ़िया माई मेरा तो भोग लग गया, जब तेरी बहू ने दरवाजे के पीछे बैठकर खीर खाई तो एक छींटा जमीन पर पड़ गया, सो मेरा तो भोग लग गया। तो बुढ़िया बोली, बेटा अब इसका क्या करूं? गणेश जी बोले, सारी खीर अच्छे से खा पी कर सबको बांट देना और बचे तो थाली में डालकर छींके पर रख देना। शाम को गणेश जी महाराज आए और बुढ़िया को बोले कि बुढ़िया मेरी खीर दो। बुढ़िया खीर लेने गई तो उस थाली में हीरे मोती हो गए। गणेश जी महाराज ने जैसी धन दौलत बुढ़िया को दी वैसे ही हम सबको देना गणेश जी की कृपा से।
आप सभी भक्तों पर बनी रहे। जय श्रीमन नारायण, लक्ष्मी नारायण, राधे राधे, हर हर महादेव। अहोई अष्टमी माता की आरती। जय अहोई माता मैया, जय अहोई माता, तुमको निस दिन ध्यावत हर विष्णु दाता। जय अहोई माता। ब्रह्माणी रुद्राणी कमला तू ही जग माता, सूर्य चंद्रमा ध्यावत नारद ऋषि गाता। ओम जय अहोई माता। माता रूप निरंजन सुख संपत्ति दाता, जो कोई तुमको ध्यावत नित मंगल पाता। ओम जय अहोई माता। तू ही पाताल में बसती, तू ही शुभ दाता, कर्म प्रभाव प्रकाशक जगनिध से त्राता। ओम जय अहोई माता। जिस घर धारो बासा भय में गुण आता, कर न सके कोई कर ले मन नहीं घबराता। ओम जय अहोई माता। तुम बिन सुख ना होवे ना कोई पुत्र पाता, खान पान का वैभव सब तुमसे आता। ओम जय अहोई माता। शुभ गुण सुंदर युक्ता क्षीर निधि जाता, रतन चतुर्दश तो को कोई नहीं पाता। ओम जय अहोई माता। श्री अहोई माँ की आरती जो कोई नर गाता, और उमंग अति उपजै पाप उतर जाता। ओम जय अहोई माता मैया, जय अहोई माता। बोलिए अहोई माता की जय, विष्णु भगवान की जय। Radhe Radhe.